नमस्कार दोस्तो रेल मिक्स नॉलेज में आपका फिर से एक बार स्वागत दोस्तो हम आज इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि चलती ट्वेन में हम किन किन कंडिशन्स में चैन पूलिंग कर सकते हैं और अवेद रूप से चैन पूलिंग करने पर उससे क्या-क्या दिक्कते हो सकती है आए इसके बारे में जानते हैं जैसा कि दोस्तो आप लोग जानते हैं कि भारतिय रेल जो लाखो यात्रियों के लिए प्रति दिन यात्रा का सबसे प्रिये साधन है ना केवल समय की बचत करता है वल की यात्रा को सुख़द भी बनाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस यात्रा के दोरान अपात इस्तिती में चैन पूलिंग का विकल्प होता है जिसका उप्योग कब और कैसे करना है आए समझते हैं ट्रेन में यात्रा करते समय अपात कालिन इस्तितीयों में चैन पूलिंग की सुख़दा यात्रियों को दी गई है या सुख़दा उस समय उप्योग होती है जब कोई यात्री रेलवे स्टेशन पर छूट जाए ट्रेन में आग लग जाए किसी के गिर जाने, मेडिकल इमर्जेंसी, डकेती, स्नैचिंग जैसी अपात इस्तितियों में हम चैन पूलिंग कर सकते हैं हालनकि चैन पूलिंग का विकल्ब जिम्मेदारी के साथ आता है रेलवे ने इसके लिए करे नियम बनाए है ताकि यात्री इस सुबिदा का दुरूपयोग ना करे जैसे कि अगर किसी यात्री ने बिना किसी वैद कारण के चैन खिची तो उसे कानूनी सजा का सामना करना पर सकता है भारतिय रेलवे अधिनियम के अनुसार बिना उचित कारण के ट्रेन की चैन खिचना एक गंभीर अपराद माना जाता है इसके लिए एक साल तक की जेल या एक हजार उपे तक का जुर्माना लगाया जा सकता है या डंड यात्रियों को बिना वज़े चैन पुलिंग से रोकने और रेल सिवाओं में बाधा ना डालने के लिए निर्धारित किया गया है यात्रा के दोरान जागरुकता और जिम्यदारी दोनों ही महत्पुर्ण है चैन पुलिंग का उपयोग करने से पहले यात्रियों को इस्तिती का सही मुल्यांकर कर लेना चाहिए और केवल गंबीर और व्यद अपातकालिन इस्तितियों में ही उसका उपयोग करना चाहिए इससे ना केवल रेलवे की सेवाओं में सुधार होगा वलकि यात्रियों की सुरक्षा और संतुष्टी में भी बृद्धी होगी दोस्तों उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी प्लिक इस वीडियो को लाइक कर दे और जरूर से जरूर चैनल को सब्क्राइब कर दे और कमेंट में आप भी मुझे बताइए कि क्या कभी आपने चैन पूलिंग किया है धन्यवाद